ये कैसा बेहुदा सवाल किया jhanak तुमने कि तुम सरजी से, अनिरुद्ध से साथ मांग रही हो, अरे हाथ आगे बढ़ा रही हो। क्या तुम्हें जरा से भी अकल है कि इसका जवाब हमेशा हाँ ही आएगा? यही आप लोग भी सोच रहे होंगे और यही सारे व्यूवर्स को भी लग रहा होगा, बल्कि ये सच्चाई नहीं है, सच्चाई तो कुछ और ही है। सच्चाई यह है कि Aniruddh jhanak का साथ देने से इंकार कर देता है। ये जो आप बात सुन रहे हैं ना, ये शत प्रतिशत सच बात है और इसमें कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है, कोई भी खेल नहीं है। और सीधे साफ तौर पे बता दूं कि ये कोई सपना भी नहीं है और ये किसी का वहम भी नहीं है। सीधे और साफ तौर पर अनिरुद्ध ने jhanak को साथ देने से इंकार कर दिया है। और अनिरुद्ध ने क्यों किया, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा वाजिब कारण है, क्योंकि इस बार पहली बार अनिरुद्ध ने jhanak को इंकार करके भी अपने आप के लिए स्टैंड लिया है, जो कि अपने प्यार के लिए स्टैंड लिया। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भला अनिरुद्ध jhanak का साथ नहीं दे रहा है, अनिरुद्ध jhanak के साथ खड़ा नहीं हो रहा है, तो फिर भला अनिरुद्ध सही कैसे हो रहा है? यही बात तो मैं आपको क्लैरिफाई करूंगा दोस्तों आज के इस खास वीडियो में। और अनिरुद्ध ने किस लिए jhanak का साथ देने से इंकार कर दिया वो भी बताऊंगा, और jhanak इसके बाद क्या करेगी और क्या jhanak को फिर से अनिरुद्ध से नफरत से होने लगी। आइए जानते हैं दोस्तों सारे तमाम छोटे मोटे अपडेट्स को सारे डिटेल्स के साथ आज के इस खास रिपोर्ट में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel Times Of Media में, जहां पर मैं आपका अपना होस्ट वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। फिलहाल दोस्तों jhanak का आश्रम का सफर खत्म हो चुका है, क्योंकि jhanak बोस परिवार पहुंच चुकी है। और jhanak बोस परिवार ऐसे ही नहीं आई है, बल्कि jhanak को उसकी किस्मत ने धकेला है। जा बहन आगे जा, घर में जा, वरना यहां खड़े खड़े रहेगी, आश्रम में अपने दिन बिताते जाएगी तो इंसाफ नहीं हो पाएगा। अनिरुद्ध का साथ चाहिए, अनिरुद्ध के बिना अपना सफर पूरा नहीं कर पाएगी। और रही बात उर्वशी की, यानी तुम्हारी मां की, जो सच्चाई तुम्हें पता चली है, कैसे कुलभूषण बृजभूषण के ये दोनों हम शक्लों के बीच में तुम्हारी मां की जिंदगी पिसी है, या यूं कहें कि जिंदगी ही बर्बाद हो गई है, पनाह हो गई है, अरे त्याग हो गया, कुर्बान हो गया, जिस जिंदगी को छोड़ दिया तुम्हारी मां उर्वशी ने, उनकी वजह से जो कंफ्यूजन है उसके लिए तुम्हें अनिरुद्ध का साथ चाहिए ना jhanak. और तुमने कैसे सोच लिया कि अनिरुद्ध तुम्हारा साथ दे देगा? इसी के लिए jhanak बोस हाउस आई है। बेशक ही आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि मैंने अभी बताया था वीडियो की शुरुआत में कि अनिरुद्ध jhanak का साथ नहीं देगा। जी हाँ, अनिरुद्ध jhanak का साथ नहीं देगा, लेकिन उसके पहले ये जो छोटी बात है ना, वो पहले आप लोग समझ लीजिए, क्योंकि कहानी के प्रोमो को आपने सभी जगह देखा होगा, डिटेल में सारी जगह देखा होगा कि क्या हुआ होगा, बीटीएस वगैरह सब चीजें। लेकिन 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 जो असली चीज है, जो शायद आप सभी लोग मिस कर रहे हैं, उसी बात को तो मैं बता रहा हूं। देखिए, सीधे और साफ तौर पर अनिरुद्ध को क्या jhanak के ऊपर अधिकार है? है। क्या अनिरुद्ध का jhanak के ऊपर गुस्सा होने का अधिकार है? है। अनिरुद्ध jhanak से प्यार करता है, बेइंतहा प्यार करता है। jhanak के मौत की खबर सुनने के बाद वो सब कुछ दिख गया।
और क्या jhanak आकर बताएगी कि सर जी मैं ज़िंदा हूँ, मैं आपके पास इतने दिन नहीं आई थी, मेरी याददाश्त चले गई थी, आश्रम में जब याददाश्त आई उसके बाद मुझे मेरे पिताजी के खबर के बारे में पता चला, मेरे साथ तेजस ने, सृष्टि ने, ये सबने मिलकर ये कांड किया है। ये सारी बातें बताने के लिए क्या jhanak तुम्हें वक्त नहीं मिला? क्या तुम्हें सबसे पहले यह ख्याल नहीं आया कि तुम्हारे बिना अनिरुद्ध का क्या हाल हो रहा होगा? क्या तुमने कभी ये नहीं सोचा कि भाई अनिरुद्ध का, भाई अनिरुद्ध वाट लग गई थी भाई उसकी, लिटरली आप लोगों ने देखा होगा कि बीते कुछ दिनों में अनिरुद्ध की धज्जे उड़ गई थी और कहीं ना कहीं अनिरुद्ध को ऐसा आज तक हमने कभी एपिसोड में नहीं देखा होगा। लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, अनिरुद्ध की हालत टाइट हुई थी, अनिरुद्ध की हालत बेंड हुई थी, अनिरुद्ध ने कुछ भी करके खुद को संभाला तो सही, भाई खुद को रिकवर तो कर रहा है। और कहीं ना कहीं आदित्य की भी वापसी हो गई है शो में, जो कि बहुत अच्छी बात है। आदित्य के लिए भी अच्छी बात है, jhanak के लिए भी अच्छी बात है, अनिरुद्ध के लिए भी अच्छी बात है। भाई आदित्य ना हो तो jhanak और अनिरुद्ध की जिंदगी को मिलाने वाला कोई शख्स नहीं है, वरना यहां तो बाकी सभी लोग ना ये दोनों को अलग करने पर तुले हुए हैं। लेकिन मुद्दे पर बात करते हैं, जो असल वीडियो का मुद्दा है, जो मैं आपको बताने वाला हूं कि प्रोमो में और आने वाले एपिसोड का जो सबसे हाई वोल्टेज हॉट टॉपिक होने वाला है, अब वो टॉपिक है कि भाई अनिरुद्ध और jhanak एक दूसरे के आमने सामने बोस परिवार में खड़े होंगे, जहां पर jhanak आएगी और सभी को एक एक करके बताएगी कि मैं अब अपना बदला कैसे लूंगी, क्योंकि इंतकाम की घड़ी पूरी हो चुकी है, इंतजार करना था जितना कर लिया है, अब भाई ना रुकना है, ना झुकना है, ना डरना है किसी के आगे, ना ही किसी की बातों को तानों को सुनना है। और इसी के लिए jhanak का ये जो कमबैक है ना, ये बेशक ही यहां से jhanak 2.0 वर्जन है, यानी ये जो jhanak है ये नई jhanak है। पुरानी jhanak को तो हम हम बोलते हैं कि भूल ही जाओ आप लोग, क्योंकि ये जो jhanak है ये मर के वापस जिंदा हुई है और इसके अंदर ना बहुत सारे ऐसे नेचर्स, ऐसे बिहेवियर है जिन्हें वो वापस इंप्लीमेंट करके आई है। पहले jhanak ऐसी थी, अनिरुद्ध से प्यार करने के बाद, अर्शी सृष्टि के प्रताड़ना के बाद पहले बीच में दब गई थी, लेकिन फिर वापस jhanak जब मुंबई गई तो वो थोड़ी सुपर थी, लेकिन वापस अब जब jhanak के साथ इतना बड़ा हादसा हो गया, अब मौत के मुंह से बाहर आई है, थोड़े दिनों के लिए याददाश्त गई थी, उसका उसके पिता का नाम पता चला, उसकी इसकी जिंदगी के सवाल, सबसे बड़े सवाल का जवाब मिला है। भाई इतना सब कुछ हुआ है तो क्यों jhanak चुप कर रहेगी? इसी के लिए jhanak डट कर इन सभी का सामना करेगी, सामना ही नहीं बल्कि jhanak सामने भी आएगी। और भाई किसी के बाप के आगे jhanak को झुकने की कोई जरूरत नहीं है। सबसे पहली बात बताऊं कि अर्शी, सृष्टि, बृजभूषण, कुलभूषण, जितने भी तमाम तरह के खेल हो ना, सबसे पहले jhanak को सिर्फ एक बात याद रखना चाहिए कि jhanak को सबसे पहले अपने आत्मसम्मान के लिए लड़ना चाहिए, फिर उसके बाद वो अपनी मां को, अपने प्यार को, अपनी जिंदगी को, अपने करियर को, सभी को इंसाफ दिला सकती है। लेकिन इंसाफ की इस लड़ाई में अनिरुद्ध jhanak का साथ देगा या नहीं, यही तो सबसे बड़ा सवाल है, जो सवाल का जवाब आपको चाहिए था। भाई अनिरुद्ध jhanak को बोल देगा कि नहीं jhanak, तुम तो अकेले ही काफी हो, मुझे लगता है कि तुम्हें मेरे साथ की जरूरत नहीं है, क्योंकि तुमने मुझे याद नहीं किया, तुम मुझे हमेशा दर्द देती आई हो, तुम कभी ये नहीं समझ पाई हो कि मुझे हार्ट अटैक क्यों हुआ, हार्ट अटैक हुआ उसके बाद फिर तुम चले गई, मैंने खुद को कैसे संभाला मैं जानता हूं, ये सारे घर वालों से कैसे लड़ रहा हूं ये मैं जानता हूं। और लिटरली बता रहा हूं दोस्तों, अनिरुद्ध ने अपने दिल का सारा दर्द ना jhanak के ऊपर इसलिए गुस्से के रूप में झाड़ दिया क्योंकि अनिरुद्ध का ये हक है। भाई अनिरुद्ध jhanak से प्यार करता है, jhanak अनिरुद्ध से प्यार करती है, दोनों के बीच में प्यार का रिश्ता है, तो क्या इन दोनों के बीच में गुस्सा करने का अधिकार नहीं है? भाई क्यों नहीं है, गुस्सा करने का पूरा अधिकार होगा। इसी के लिए अनिरुद्ध jhanak के ऊपर गुस्सा भी कर रहा है, अपनी नाराजगी भी जता रहा है और यह भी बताने की कोशिश कर रहा है कि वो jhanak को हौसला दे रहा है। एक तरीके से भाई देखा जाए ना तो jhanak को हौसला दे रहा है कि jhanak तुम अकेले ही काफी हो, तुम कुछ भी करोगी ना तुम अपनी जिंदगी में आगे बढ़ ही सकती हो। और ऐसा करके वाकई अनिरुद्ध ने कुछ अलग ही आ, भाई एक तरीके से मिसाल कायम किया है। और इसी मिसाल के बुनियाद पर अब jhanak को अपनी लड़ाई लड़नी होगी। लड़ाई ही नहीं बल्कि jhanak तुम्हें आगे आना होगा। और सही देख सही तौर पर देखा जाए ना तो शो का नाम क्या है, jhanak. जो भी चीजें घटी है jhanak के साथ घटी है। अनिरुद्ध उसमें इन्वॉल्व था या नहीं था वो अलग बात है। अनिरुद्ध इन्वॉल्व मतलब मतलब दोस्तों मैं ये नहीं बोल रहा कि अनिरुद्ध की वजह से jhanak के ऊपर एक आई है या अनिरुद्ध ने चाल चला, बल्कि इन्वॉल्व मतलब अनिरुद्ध के कारण jhanak को कुछ नहीं हुआ, क्योंकि jhanak से दुश्मनी पहले से ही है। आपको पता है कि ये जो प्यार का कहानी है ये अलग कहानी है, बाद की कहानी है। jhanak की जिंदगी में अनिरुद्ध बाद में आया, लेकिन jhanak की जिंदगी में उसके पापा की, उसके बृजभूषण कुलभूषण के बीच का जो हम शक्लों का खेल, उर्वशी जी का खेल, उसके चलते हुए सृष्टि अर्शी इनकी अलग से jhanak से दुश्मनी है। यानी कुल मिलाकर ये पूरी लड़ाई jhanak की अकेले की लड़ाई है, तो jhanak को ये लड़ाई अकेले ही लड़नी चाहिए, इसमें उसे किसी का साथ नहीं मांगना चाहिए। मेरा यही मानना है। आपका क्या मानना है कि भाई jhanak क्या इतनी कमजोर है कि उसे अनिरुद्ध के साथ की जरूरत पड़ेगी? मैं ये नहीं बोलता कि अनिरुद्ध साथ दे या ना दे, लेकिन क्या jhanak इतनी कमजोर है कि उसे अनिरुद्ध के साथ पड़नी चाहिए? क्या लगता है आपको? कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। और आने वाले एपिसोड के लिए कितने एक्साइटेड आप कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। और वीडियो को लेकर भी कोई भी प्रतिक्रिया ओपिनियन हो वो भी बताइएगा। और दोस्तों ये थी आज आपके पसंदीदा शो jhanak से जुड़ी एक और बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा आप लोग को वीडियो अच्छी लगेगी। बेशक ही दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों आपका अपने YouTube channel Times Of Media को, ताकि आप अपने पसंदीदा शो jhanak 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 से जुड़े सारे अपडेट को सबसे पहले पा सके। मैं आपका अपना होस्ट वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर जल्दी आप सभी के सामने होऊंगा। तब तक दोस्तों आप सभी को टाटा, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।